Hello guys, welcome to our channel beautytipsyachika. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो मैं रिव्यू करने वाली हूँ आज Himalaya purify neem face pack, जो कि नॉर्मल टू ऑयली स्किन वाले अप्लाई कर सकते हैं। और ये सैशे जो है आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। ये टेन रुपीज़ का पाउच आएगा, आता है मार्केट में और हर जगह अवेलेबल होता है ये। करेंगे। और ये एक Face Pack है जो कि बहुत अच्छा है और मैं इसका रिव्यू करने वाली हूँ और आपको लगा के भी, अप्लाई करके भी दिखाने वाली हूँ कि ये किस तरीके से वर्क करता है। अगर आपके फेस पर डार्क स्पॉट्स हैं या फिर बहुत ज़्यादा पिंपल हैं और रेड रेड रहता है आपका फेस और आपको लगता है कि आपके फेस पर आ, बहुत ज़्यादा डस्ट लगी हुई है, ब्लैक हुआ हुआ है, टैनिंग हुई हुई है, तो आप इस Face Pack को यूज़ कर सकते हो। बहुत अच्छा रिज़ल्ट है इसका। आ, मैं आपको दिखाती हूँ। तो आ, ये टेन रुपीज़ का पाउच है और मार्केट में इजीली मिल जाता है बहुत आराम से। और ये वन टाइम यूज़ है, आप इसको वन टाइम यूज़ करो और फिर शैशे जो है फिनिश हो जाएगा। एक बार, बस एक ही बार यूज़ करना होगा। तो आप इस तरीके से इसको बाउल में निकाल लो और देखो ये बिल्कुल नीम से बना हुआ है। तो ग्रीन कलर का ये पैक है जो कि बहुत अच्छा है। इसमें किसी तरीके की आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस भी नहीं है। बहुत अच्छा ये है और इसका रिज़ल्ट भी बहुत अच्छा है। आप मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और आप खुद ही इसका रिज़ल्ट देख पाओगे। तो मैंने इसको बाउल में निकाल लिया है। आपको अपना फेस एकदम से वॉश करना है और फिर ड्राई कर लेना है। कुछ भी इससे पहले अप्लाई नहीं करना, खाली प्लेन वाटर से आपको अपना फेस वॉश कर लेना है। उसके बाद आपको अपने हेयर वगैरह बाँध लेने हैं। उसके बाद आपको ये इजीली अप्लाई कर लेना है। तो कैसे अप्लाई करना है, नॉर्मली कुछ अलग नहीं है, जैसे भी और पैक लगाते हैं आपको इजीली इसको भी उसी तरीके से अप्लाई करना है। इसमें आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल रेडीमेड रेडी होके आता है। इसमें कुछ भी आपको ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई रोज़ वाटर या ना ही कोई अदर कुछ भी पाउडर। तो ये बिल्कुल रेडी होके आता है। अगर आप, और ये थिक भी नहीं होता और रनी भी नहीं होता, बिल्कुल ठीक एक पेस्ट होता है जो कि हम फेस पर अप्लाई करते हैं, जहाँ भी लगाते हैं तो वहाँ ठीक से अप्लाई हो जाता है और टपकता भी नहीं है। तो इतना रनी भी नहीं होता कि आपको प्रॉब्लम होगी। जैसे आप देख सकते हो मैं बहुत इजीली इसको अप्लाई कर रही हूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, जबकि मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया। तो बहुत इजीली अप्लाई हो जाता है बहुत अच्छे से। वन टाइम यूज़ ये पैक है और आपको बहुत अच्छे से इनफ होता है ये। आपको वन टाइम के लिए ये जो एक सैशे है वो इनफ होता है। अब पूरे फेस पे मेरे अप्लाई हो जाएगा। मैंने पूरा सैशे निकाल लिया था बाउल में।
अब ये पूरा सैशे जो है फेस पे अप्लाई हो जाएगा और आप इस तरीके से ही अपने फेस पर इसको अप्लाई करोगे एंड 15 टू 20 मिनट्स आप इसको रहने दोगे, ड्राई होने के लिए छोड़ दोगे पूरे अच्छे तरीके से। आई एरिया को आप छोड़ देना, वहाँ पर नहीं लगाना। और हो सकता है कि आपको थोड़ा सा आ, फेस पर थोड़ा सा फील हो, क्योंकि अगर फर्स्ट टाइम लगाते हैं तो थोड़ा सा फील होता है ये, इसमें थोड़ी सी जलन सी होती है, हल्की बहुत ही माइनर सी, इतनी ज़्यादा नहीं होती। वो भी उन लोगों की होगी जो जो इसको फर्स्ट टाइम यूज़ करेंगे। अगर आप इसको वीक टू वीक यूज़ करते हो तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और प्रॉब्लम भी इसीलिए होती है क्योंकि आपकी स्किन में जो है इशू है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, तो इसलिए उस पर थोड़ा सा जलन या उस पर थोड़ा सा ये लगेगा। अदरवाइज़ अगर आपकी स्किन बिल्कुल ठीक है और प्रॉब्लम नहीं है और आप इसको फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हो तो मैं शायद ना हो आपको बिल्कुल भी जलन, लेकिन हल्की सी जलन होती है, हल्का सा चुभन होती है, बहुत हल्की सी, बहुत ही माइनर सी। आप उस चीज़ से डरना नहीं है। आप इसको फर्स्ट टाइम लगा रहे हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। वो आपके फेस पे अगर कुछ पिंपल वगैरह है तो उसी पर थोड़ा सा जलन होगी, अदरवाइज़ नहीं होगी। तो इस तरीके से ये ड्राई भी हो गया मेरा और अब मैंने इसको वॉश करने के लिए आ गई हूँ। ड्राई होने के बाद मैंने हल्का सा वाटर पहले लगाया फिर इसको हल्के हल्के से मसाज किया ताकि इस मतलब इसी से मेरा फेस जो है बिल्कुल क्लीन हो जाए और मेरे को अलग से कोई स्क्रब वगैरह ना करना पड़े। इसी से मैंने हल्का सा स्क्रब टाइप कर लिया है ताकि पूरा इसकी फेस जो है वो क्लीन हो जाए, डेड स्किन जो है निकल जाए और ब्लैक हेड वाइट हेड्स भी निकल जाए, क्योंकि इसके अंदर भी छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो फेस पर चुभते हैं, तो ये स्क्रब का काम भी करता है। तो आप अगर इसको अप्लाई कर रहे हो तो जब भी इसको वॉश करोगे तो आप हल्के से इसको एक मिनट के लिए अपने फेस पर ऐसे मसाज ज़रूर करना ताकि आपका फेस डीपली क्लीन हो जाए। तो इस तरीके से मैंने इसको पानी डाल के हल्का सा मसाज कर लिया है। अब मैं इसको वॉश करने वाली हूँ बिल्कुल सही तरीके से। तो ऐसे ही आप इसको अप्लाई करोगे। ये हल्की हल्की सी बहुत ही छोटी छोटी सी इसमें पार्टिकल्स, ऐसे रेता होता है उस तरीके से इसमें वो पार्टिकल्स है बहुत ही छोटे, और ये बिल्कुल अच्छे से रिज़ल्ट देता है। अब देखो मैंने बिल्कुल वॉश कर लिया है। अब आप लास्ट फाइनली रिज़ल्ट देख सकते हो कि हाँ रिज़ल्ट है इसका। अगर आपके फेस पर स्पॉट्स भी हैं तो भी आप इसको अगर वीक में टू टाइम यूज़ करोगे तो आपके वो स्पॉट जो है लाइट हो जाएंगे, क्योंकि नीम जो है एक प्योरीफाई, आपको पता है ब्लड प्योरीफाई करता है, स्किन को भी प्योरीफाई करता है, स्किन को क्लियर करता है, तो उस तरीके से ये वर्क करता है। नीम बहुत अच्छा बेनिफिट्स है हमारी स्किन पर नीम के, तो ये नीम से बना हुआ है तो इसके बेनिफिट्स बहुत ही मैजिकल है। आप इसको यूज़ करोगे तो आपको पता चलेगा। और दस टेन रुपीज़ का ये सैशे है जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाता है, कहीं भी स्टोर से आप इसको परचेज़ कर सकते हो, इधर उधर घूमने की ज़रूरत नहीं है।
गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी है तो please do subscribe my channel and comment box में ज़रूर बताना आपके साथ इसका रिजल्ट कैसा रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।